एंड वेलकम गाइस दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी tablet smartphone के बारे में। इसके बारे में अभी अभी एक latest news निकल कर आ रही है, बहुत ही आप लोगों के लिए जो है अच्छी न्यूज़ है। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, ये दोस्तों यहाँ पर अभी इसके संबंध में जो न्यूज़ है निकल कर आ रही है, जो कि अभी जो है पब्लिश की गई है, जो आपके न्यूज़पेपर है उनके थ्रू पब्लिश की गई। यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे, tablet और मोबाइल के लिए इंतज़ार जो है ख़त्म हो चुका है, अपलोड होगा विद्यार्थियों का डाटा। ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, प्रदेश सरकार की योजना के तहत मुफ्त tablet और smartphone पाने का इंतज़ार अब खत्म हो गया है। डिजी शक्ति पोर्टल सोमवार से खुल गया। शिक्षण संस्थान पात्र विद्यार्थियों का डाटा यहां पर अपलोड कर सकते हैं। इसकी आखिरी तारीख की घोषणा नहीं की गई है, लेकिन बताया जा रहा है ये पंद्रह दिन के लिए ही केवल खुलेगा। मतलब पंद्रह दिन के बाद आपका जो पोर्टल है वो बंद कर दिया जाएगा। इस बीच अगर कोई चाहे कॉलेज वाले तो वो अपना जो है डाटा वहाँ पर अपलोड करवा सकते हैं। दोस्तों आप लोग कॉन्टेक्ट जरूर कर लीजिएगा अपने कॉलेज से, क्योंकि वहीं से आप जब लोग कहेंगे तो वहीं से अब वो लोग जो है आपका डाटा आगे भेजेंगे। आगे अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर देखा है जो बारहवीं पास करने वाले हैं उन्हें यहाँ पर मुफ्त में वितरण किया जाएगा। आगे यहाँ पर दिया गया है, बाद 19 सितंबर से पोर्टल खोले जाने की घोषणा की गई थी। इसी क्रम में सोमवार को पोर्टल खुल गया। एडीएम नागरिक आपूर्ति जेपी सिंह ने बताया कि शिक्षण संस्थान पात्र अभ्यर्थियों का डाटा अपलोड कर सकते हैं। ये यहाँ पर जानकारी दी गई है। अगर आगे आप लोग देखेंगे तो आगे भी यहाँ पर ये दिया गया है कि जो पिछला सत्र आपका था, जैसे कि 2020 और 21 में जो भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे उन्हें वहाँ पर दिया गया था, ठीक है, तब उन्हें वहाँ पर दिया गया, लेकिन वहाँ पर जो है अभी तीस हज़ार से अधिक फिर भी बचे हुए हैं, मतलब उनका फाइनल हो चुका है लेकिन अभी भी उन्हें नहीं मिला हुआ है। ये यहाँ पर जानकारी दे रखी है। तिरासी हज़ार पात्र थे जिसमें से बावन हज़ार सात सौ उनसठ को मिल चुका है। दोस्तों यही यहाँ पर दिया गया है। आगे अगर आप लोग देखेंगे जो जैसे वो केंद्रीय विद्यालय हैं, यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे जो केंद्रीय संस्थान है तो दोस्तों उन्हें यहाँ पर नहीं दिया जाएगा tablet smartphone, यहाँ पर साफ दिया गया है। तो इस वर्ष भी ईबीवी के छात्रों का अपलोड नहीं हो पाएगा डाटा। यहाँ पर साफ दिया है केंद्रीय संस्थान के विद्यार्थियों को इस योजना का लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसके लिए स्पष्ट गाइडलाइन नहीं आई है। और दोस्तों अभी भी इसके संबंध में कोई भी जानकारी नहीं आ पाई है। हालांकि इसके लिए अभी पोर्टल पर कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। यहाँ पर अगर आप लोग देखें तो यहाँ पर भी दिया गया है, बाद में स्थिति स्पष्ट होने के बाद जो विश्वविद्यालय प्रशासन से सभी पात्रों की बाबत जानकारी मांगी गई, लेकिन इस समय तक जो पोर्टल है बंद हो गया था। ऐसे में विश्वविद्यालयों ने जो छात्र का कोई भी डाटा है वो अपलोड नहीं कर पाए, इसलिए वहाँ पर इन्हें लाभ नहीं मिल पाया। अब इस बार जो है केंद्रीय जो संस्थान है उन्हें लाभ मिलता है या नहीं मिलता है, इसके लिए गाइडलाइन अलग से आएगी।
यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर भी दोस्तों जानकारी आपकी दी गई है 19 सितंबर को। दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो ये यहाँ पर साढ़े दस बजे करीब आपका न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आ रहा है शाम को। ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। आगे अगर आप लोग देखेंगे वही जानकारी सेम टू सेम यहाँ पर दिया गया है। पंद्रह दिन के लिए आपका पोर्टल खुलेगा। पंद्रह सितंबर से ही पोर्टल खोले जाने की घोषणा थी, लेकिन बाद में खुल पाया। पंद्रह दिन के लिए आपका ओपन होगा। बारहवीं पास करने वालों को tablet smartphone मिलेगा। साथ साथ आपके जो सेकेंड ईयर हैं उन्हें भी दिया जाएगा। फाइनल वाले जो छूटे हैं हो सकता है उनके लिए भी अलग से कुछ व्यवस्था की जाए और उन्हें भी tablet smartphone दिया जाए। दोस्तों अगर आप, आप लोग आगे देखेंगे तो दस हज़ार सात सौ नब्बे जो है वो इस जो अभी स्टॉक में है। यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे करीब बीस हज़ार tablet smartphone और आने वाले हैं। हालांकि tablet smartphone पिछले सत्र में विद्यार्थियों को दिए जाएंगे या नए पंजीकृत छात्रों को, इसको लेकर भी कोई भी गाइडलाइन जारी नहीं की गई है। मतलब फर्स्ट ईयर को मिलेगा, सेकेंड ईयर को मिलेगा, ये अभी कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन ये यहाँ पर अभी कंफर्म हो चुका है कि मिलेगा किसी न किसी मतलब स्टूडेंट को यहाँ पर ज़रूर एलिजिबल किया जाएगा अभी। तो यहाँ पर वही दे रखा है, ई बी के जो छात्र हैं उनका डाटा अपलोड नहीं हो सकता है अभी, उसके लिए भी अभी कोई गाइडलाइन नहीं आई है। ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं पंद्रह दिन के लिए आपका पोर्टल खुलेगा। यही आपकी जानकारी दे रखी थी। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों मिलता है एक नए वीडियो के साथ।